आखिलेई श्यादव ने शेयर की गोडे की तस्वीर और पूछा जरा इसकी नसल तो बताओ और फिर जो जब आब सामने आए सुनकर तो आप भी चौक जाएंगे फोटो को लेकर सोशल मीडिया पर बहस का दोर जारी आखिर क्या कहना चाते हैं सपाचीफ इस तस्वीर को शेयर करने का मतलब क्या है अक्सर सियासी कटाक्ष और वार के लिए अखिलेई श्यादव की होती है चर्चाएं लेकिन आपकी बार गोडे की तस्वीर ने सब का माता ठंका दिया सपाचीफ का इशारा आखिर किधर है सपाचीफ जब भी कोई हल्चल करते हैं तो फिर चर्चाएं और हंगामा हो ही जाता है और एक बार फिर कुछ ऐसा ही देखने को मिल रहा है वैसे तो सियासी तोर पर कटाक्ष और विरोधियों पर बार करने के लिए अखिलेश श्यादव की पैचान होती है लेकिन अपकी बार चर्चाओं का कारण है वो तस्वीर जिसे अखिलेश श्यादव ने शेयर किया है और पूछा है कि जरा इसकी नसल बताओ पूर्व सियम ने सोशल मीडिया पर एक गोड़े की तस्वीर को साजा किया और फिर अपने चाहने बालों और देश की आवाम से पूछा कि इस गोड़े की नसल क्या है जरा हमें बताओ और इसी नसल वाले सवाल पर सियासत में हंगाम अबर्पा हुआ है और लोग इसे अलग-अलग एंगल से जहां सोच कर प्रत्क्रियां दे रहे हैं तो वहीं अलग-अलग तरह से मामले में एक्शन का रियक्शन देखने को मिल रहा है वैसे भी सपाचीफ को पहलियों में बात कहने का माहर बताया जाता है सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर वो अकसर कुछ ऐसी ही पहलियां भूजते हैं वो यूपी के पूर्वसीयम है बीजेपी के खिलाब बने विपक्षी गटपंदन के एहम नेता है इसलिए उनक पर लंबी रेस का गोड़ा है अब ये चोटा कद येक्में लगने लगे ही उनकी इस पोस्ट के नीचे भीृजरस के तमाम कमेंट्स है उन्हीं में से किसी एक जानकार İşर दरुप का इशारा किसकी ऊर है ये पता नहीं लेकिन ये जरूर है कि ये गोड़ा लिपी जेन नह दिख रहा घोड़ा अखिलेश यादव की कमर से नीचे है इंटरनेट पर उपलब्द जानकारी के अनुसार खुद अखिलेश यादव की हाइड पांच फुट सात इंच के आसपास है तो उनके सामने खड़ा ये घोड़ा करीब दो से धाई पिट के आसपास लग रहा है इस सक्त जान होते हैं और छोटी गाड़ियां बगारा खीच सकते हैं यूरोप में इन्हें गाइड डॉक की तरह इस्तिमाल किया जाता है ये नित्रहीन या दूसरे दिव्यांगों के केमपेनियन या साथी बनकर उन्हें राह दिखाते हैं उनकी उम्र भी 35 साल तक होती है कई बार ये फुल साइस गोड़ों से भी लंबा जी जाते हैं इस हिसाब से इसे अखिलेश यादब का लंबी रेस का गोड़ा कहना बिल्कुल सही है गलत नहीं है लेकिन तस्वीर के पोस्ट रोने के बाद से लगातार सवालों का दौर जारी है और सब अखिलेश यादब से यही पूछ रहें कि आखिर उन्होंने किसकी तरफ इशारा करते हुए इस घोड़े की नस्ल को पूछा है देरो रिपोर्ट मीडिया हल चल